Hello friend, welcome back to my channel beauty gossip, जहां आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप इस फेस्टिव सीजन में घर पर ही रहकर अपनी स्किन को और भी ब्राइटनिंग और ग्लोइंग बना सकते हैं, वो भी दही से फेशियल करके। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको घर पर ही दही से फेशियल करना बताऊंगी। मैं आपको बता दूं कि दही ना सिर्फ हमारे खाने में जितने बेनिफिट हैं, बल्कि उसके उतने ही बेनिफिट हमारे स्किन केयर प्रोडक्ट में भी होते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप दही से कैसे अपनी स्किन को ब्राइटनिंग और ग्लोइंग बना सकते हैं और कैसे किस किस स्टेप में आप दही का यूज़ करके फेशियल अपने घर पर ही कर सकते हैं। तो घर पर दही से फेशियल करने के लिए आपको कोई ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ चाहिए पाँच से छः चम्मच दही। ये जो मैंने यहाँ पे दही लिया है ये बिल्कुल फ्रेश दही है। तो आपको दही से फेशियल करते वक्त हमेशा एक बात याद रखनी है कि जब भी आप घर पर दही से फेशियल करें तो आपको हमेशा फ्रेश दही का ही यूज़ करना है। दही ज़्यादा खट्टी या फिर ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। आप जितना फ्रेश दही का इस्तेमाल करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी स्किन पर ग्लो यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो फेशियल का सबसे पहला स्टेप जो है वो है चेहरे की क्लिनजिंग करना। आप हमेशा याद रखिए, जब भी आप घर पे फेशियल करें तो आपका चेहरा जो होता है वो बिल्कुल साफ़ सुथरा होना चाहिए। इस पर किसी भी तरह का मॉइस्चराइज़र या फिर कोई मेकअप आपके चेहरे पे नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने अपना फेस ऑलरेडी पहले फेस वॉश कर लिया था और इस पे किसी भी तरह का कोई मेकअप या कोई मॉइस्चराइज़र या फिर कोई क्लिनजिंग मिल्क नहीं मैंने यहाँ पे लगा रखा है। तो जो चेहरा होता है वो आपका, वो आपको हमेशा पहले बिल्कुल साफ़ कर लेना चाहिए। तो मैंने अपना फेस जो है ऑलरेडी फेस वॉश कर लिया था अच्छे से और इस पर किसी भी तरह का कोई मेकअप नहीं है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहला स्टेप जो करूँगी वो क्लींजिंग करूँगी, लेकिन उससे पहले फिर भी मैं आपको दिखाने के लिए एक बार अपने चेहरे को एक बार और वॉश कर लेती हूँ। ये स्प्रे बॉटल की हेल्प से मैंने यहाँ पे नॉर्मल वाटर से अपना फेस गीला कर लिया है। और तो चेहरे की जो क्लींजिंग करनी है वो भी हमने दही से ही करनी है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक चम्मच दही, जिससे मैं अपने चेहरे की क्लींजिंग करूँगी अच्छे तरीके से। तो चेहरे की क्लींजिंग के लिए मैंने लिया है एक चम्मच बिल्कुल फ्रेश दही और इससे मैं अपने पूरे चेहरे की क्लींजिंग करूँगी। तो आप इस तरह पूरे फेस पे अच्छे से दही से अपने हाथों से, हल्के हाथों से मसाज करेंगे और चेहरे को क्लीन करेंगे।
अपने nose area, chin area, forehead पे अच्छे से सर्कुलर मोशन में मसाज करेंगे और ये मसाज आपको पाँच से सात मिनट तक करनी है। और हमेशा जब भी आप फेशियल के लिए मसाज करें तो हल्के हाथों से अपने चेहरे पे प्रेशर दें, इसका ज़्यादा दबाव आप यहाँ पे अपनी स्किन पर ना डालें। जब भी आप घर पे फेशियल करें तो चेहरे के साथ साथ जो आपको करना है वो करना है, अपने नेक एरिया को भी बराबर आपको साफ़ करना है। कई लोग होते हैं जो अपना नेक एरिया भूल जाते हैं, फिर वो नेक एरिया जो होता है वो फेस से अलग ही आपका चमकता है। तो आपको अपने नेक पे भी अच्छे से सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है, अपने नेक को भी अच्छे से पैम्पर करना है जितना आप अपने फेस को करें। तो आप अपने हाथों पे भी इस तरह से कर सकते हैं, आप चाहे तो अपने फुल हाथों पे कर सकते हैं इस तरह से। मैं हमेशा जो भी करती हूँ वो अपनी हथेलियों पे भी ज़रूर करती हूँ ताकि हाथ भी साफ़ हो जाए फेस के साथ साथ। तो आप चाहें तो अपने फुल हाथों, फुल बॉडी पे भी ये फेशियल स्क्रब कर सकते हैं जो मैं आपको बता रही हूँ, जैसे दही से क्लिनजिंग, दही से फेशियल, दही से, तो आप ये पूरी बॉडी पे भी आजमा सकते हैं। लेकिन मैं अपने जो भी फेस पे ट्राई करती हूँ वो अपने हाथों पे भी ट्राई करती हूँ ताकि हाथ भी मेरे उतने ही साफ़ रहें जितनी मेरी बॉडी। तो दही में कई ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके डार्क स्पॉट्स होते हैं या फिर जो पिंपल एक्ने के निशान होते हैं उन्हें लाइट करने में हेल्प करती है। तो दही एक बहुत अच्छा स्किन केयर आपके लिए है। तो जब भी आप क्लिनजिंग करें, जहाँ जहाँ पे आपके चेहरे पे डार्क स्पॉट्स हो या फिर डार्कनेस के निशान हो, वहाँ पे ज़्यादा अच्छे से आप मसाज करें ताकि दही से वो जो डार्क स्पॉट्स और डार्कनेस के निशान हैं वो थोड़े लाइट हो जाएं। मुझे मसाज करते हुए चार से पाँच मिनट हो चुका है और जो दही है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुकी है मेरी स्किन में। तो अब मैं जाऊंगी अपना फेस वॉश करने। अगर आपको लगता है कि आपको क्लींजिंग और करनी है तो आप और दही भी ले सकते हैं। ये नहीं कि मैंने एक चम्मच बोला तो सिर्फ आप एक चम्मच ही। अगर आपके स्किन पर दही बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जा रही है तो आप और दही भी अपने हिसाब से यहाँ पे ले सकते हैं। तो मैं अपने फेस को क्लींजिंग के बाद अच्छे से वॉश करके आ चुकी हूँ नॉर्मल पानी से।
तो आप क्लिनजिंग के बाद देख सकते हैं कि फेस पे कितना इफ़ेक्ट देखने को मिल रहा है। अगर आप फेशियल ना भी करना चाहें और सिर्फ क्लिनजिंग करना चाहें तो आप ये स्टेप फॉलो करके अपने चेहरे पे दही से क्लिनजिंग कर सकते हैं, वो भी घर पर ही। तो फेशियल का दूसरा स्टेप है, हम उसे फॉलो करेंगे, वो है स्क्रब। तो उसके लिए भी आपको सिर्फ चाहिए एक चम्मच दही और एक छोटा चम्मच चीनी। मेरी चीनी जो है वो मोटे दाने वाली है, इसलिए मैं एक छोटा चम्मच ले रही हूँ। अगर आपकी चीनी बारीक दाने वाली है तो आप एक बड़ा चम्मच चीनी का यहाँ पे यूज़ करें। तो स्क्रब के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच चीनी ले ली है और इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच दही। तो मैंने अब चीनी में एक चम्मच दही ऐड कर ली है और इसे करेंगे मिक्स मिक्स। अब इससे हम अपने फेस पर स्क्रब करेंगे। तो स्क्रब भी आपको सेम सर्कुलर मोशन में करना है, जैसे आपने क्लेंजिंग किया था वैसे ही आपको अपने फेस पर स्क्रब करना है। जहाँ जहाँ आपके ब्लैक हेड और वाइट हेड हो वहाँ पे आपको ज़्यादा देर तक ये स्क्रब करना है और वहाँ पे स्क्रब जो है आपको हल्के हाथों से करना है, लेकिन बाकी इस फेस के अकॉर्डिंग ज़्यादा देर तक वहाँ पे स्क्रब करना है। मेरे जैसे नोज़ एरिया पे ब्लैक हेड और वाइट हेड का प्रॉब्लम है तो मैं अपने नोज़ एरिया पे से ज़्यादा देर तक करूँगी। तो मैं अपने हाथों पे भी स्क्रब करूँगी। सेम क्लिनजिंग की तरह पूरे फेस पे अच्छे से मसाज करनी है हल्के हाथों से। चीनी जो होती है वो काफ़ी अच्छा स्क्रब होती है फेस के लिए। तो आप जब भी स्क्रब करें घर पे किसी और चीज़ में भी, अगर दही के साथ नहीं किसी और चीज़ से भी स्क्रब करें तो आप चीनी का ज़रूर इस्तेमाल करें। चीनी बहुत अच्छा आपके चेहरे पे ग्लो देती है। सेम क्लिनजिंग की तरह आपको स्क्रब भी चार से पाँच मिनट तक अपने फेस पे करना है।
जिन एरिया पे आपके ब्लैक हेड वाइट हेड है वहाँ पे आप थोड़ा ज़्यादा देर तक मसाज करें, जैसे मैं अपने नोज़ एरिया पे कर रही हूँ। आप जो ये स्क्रब है इसे अपने लिप्स पे भी अच्छे से कीजिएगा ताकि लिप्स जो ड्राइनेस होती है, जो लिप्स के फटे हुए ब्लैकनेस होती है, फटे हुए लिप्स की जो प्रॉब्लम होती है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो स्क्रब करने के बाद मैंने फेस अच्छे से वॉश कर लिया है और अब हम करेंगे फेस पैक। फेस पैक के लिए जो आपको लेना है वो फेस पैक के लिए भी आपको लेना है। अगर आपके पास चावल का आटा हो तो आप चावल का आटा ले सकते हैं, आपके पास गेहूं का आटा हो तो आप गेहूं का आटा ले सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप में कुछ ना हो तो आप बेसन का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन चावल के आटा जो होता है उसका काफ़ी अच्छा बेनिफिट यहाँ पे फेस पैक में देखने को मिलता है। तो कोशिश कीजिएगा कि आप चावल के आटे से फेस पैक बनाएं अपने लिए, अदरवाइज़ आप गेहूं का आटा या फिर बेसन का यूज़ कर सकते हैं। और एक चीज़ और शादीशुदा महिलाओं के लिए मैं बता दूं कि करवाचौथ आने वाला है, तो अब से अगर आप करवाचौथ तक हफ्ते में एक बार भी फेशियल को अपने घर पर ट्राई करती हैं तो यकीन मानिए आपको पार्लर से ज़्यादा ग्लो और ज़्यादा glowing skin यहाँ पर इस, इस फेशियल से देखने को मिलेगी। साथ ही अगर आपके फेस पे एंटी एजिंग के निशान हैं तो ये फेशियल जो है उन एंटी एजिंग के निशानों को भी लाइट करता है और आपको जवां जवां सा दिखाता है। तो यहाँ पे फेस पैक के लिए मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच बेसन और अब इसमें मैं दही ऐड करूँगी। दही आप अपने हिसाब से मिला सकते हैं। तो फेस पैक के लिए आप आटा कोई सा भी ले सकते हैं, चाहे चावल का आटा, चाहे गेहूं का आटा, चाहे बेसन आप यहाँ पे ले सकते हैं। मेरे पास चावल का आटा नहीं था तो मैंने यहाँ पे बेसन लिया है। आप कोशिश कीजिए आपके पास अगर चावल का आटा हो, वरना चावल का आटा बनाना कोई मुश्किल नहीं है, आप घर पे आसानी से चावल का आटा बना सकते हैं। लेकिन अगर आप इस फेस पैक में चावल के आटे का यूज़ करेंगे तो उसका इफ़ेक्ट जो होता है वो बाकी सब इफ़ेक्ट से हंड्रेड परसेंट ज़्यादा देखने को मिलता है। दही आप फेस पैक में अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि ज़्यादा पतला पेस्ट आप यहाँ पे ना बना दें। मैंने देखिए जितना गाढ़ा यहाँ पे रखा, आप उतना ही गाढ़ा यहाँ पे रखिएगा। और जब भी आप कोई डीआईवाई करें या फिर कोई फेस पैक अपने घर पर अपने स्किन पे लगाएं तो कोशिश कीजिएगा उसे अपने हाथों से लगाने की, क्योंकि आपको हाथों से जो होता है वो ज़्यादा अच्छा आइडिया आता है अकॉर्डिंग किसी ब्रश के। तो मैं यहाँ पे अपने फिंगर से ही अपना फेस पैक लगा रही हूँ।
अगर आपको लगता है कि आपके फेस पे कहीं पिंपल के निशान है या फिर कहीं एक्ने के निशान है या फिर कहीं डार्क स्पॉट्स हैं तो आप वहाँ पे इस फेस पैक को थोड़ा गाढ़ा रख सकते हैं। अदरवाइज़ आप पूरे फेस पे अपने अकॉर्डिंग लाइट करना चाहें लाइट कर सकते हैं, डार्क करना चाहें डार्क आप इस फेस पैक को रख सकते हैं। एक चीज़ जो मैं आपको बता दूं कि आप जब भी ये फेशियल करें तो कोशिश कीजिएगा उसके दो तीन घंटे बाद तक आप किचन में ना जाएं या फिर किसी भी तरह की कुकिंग आप ना करें, क्योंकि स्टीम से जो होता है वो फेशियल का इफ़ेक्ट उतना अच्छा नहीं आता है। तो आप जब भी ये फेशियल करें तो आराम से दो तीन घंटे का टाइम निकाल के कीजिएगा, ताकि उसके दो तीन घंटे बाद आपको किचन में जाके कुछ भी कुकिंग करने की ज़रूरत ना पड़े। जब आपका फेस पैक अच्छे से सूख जाए तो आप नॉर्मल वाटर से अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लें और टैप टैप करके अपने फेस को ड्राई कर लें। अब फेशियल का आखिरी स्टेप जो आपको फॉलो करना है वो है मॉइस्चराइजिंग। तो फिर जब आप पूरा फेशियल डन कर दें और फेस पैक उतार दें अपना और चेहरा साफ़ कर लें तो उसके बाद आप अपने चेहरे को मॉइस्चराइज करना यहाँ पे ना भूलें। तो मैं यहाँ पे निविया का मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ। आप चाहे तो जो भी आप यूज़ करते हैं वो आप ले सकते हैं, जो भी क्रीम या मॉइस्चराइज़र आप यूज़ करते हैं वो आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मॉइस्चराइज़र से अपने फेस और गर्दन और जहाँ जहाँ आपने फेशियल किया है वहाँ पे अच्छे से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज कर लें। तो यकीन मानिए करवाचौथ आ रहा है, उसके अलावा बाकी फेस्टिवल भी आ रहे हैं, तो इस बार अगर आप अपने घर पे ही दही फेशियल ट्राई करते हैं तो यह आपको पार्लर के जो महंगे से महंगे फेशियल होते हैं उनसे अच्छा रिजल्ट आपको अपने घर पे ही देगा। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लाल बटन दबा के ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं यहाँ बहुत आसान आसान डीआईवाई बताती हूँ आपको। तो ये था आज के इस वीडियो में, मैं जल्द ही मिलूँगी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।